नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News. मैं हूं आपके साथ राजनंदिनी शर्मा। राजधानी Jaipur से महज 15 किलोमीटर दूर स्थित जगत गुरु रामानंदाचार्य Rajasthan संस्कृत विश्वविद्यालय अपने बदहाली के आँसू बहा रहा है। संस्कृत और संस्कृति की दुहाई देने वाली सरकारों की अनदेखी के कारण Rajasthan का इकलौता संस्कृत विश्वविद्यालय बंद होने के कगार पर पहुंच गया है। Jaipur के नजदीक होते हुए भी संस्कृत विश्वविद्यालय में छात्र संख्या कम होती हुई नजर आ रही है। विश्वविद्यालय की कुलपति डॉक्टर अनुला मौर्य का कहना है कि हम विश्वविद्यालय में छात्रों की संख्या बढ़ाने के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं। वहीं हमारी संवाददाता आयुषी महर्षि ने विश्वविद्यालय का जायजा लिया। आइए देखते हैं कुलपति ने क्या कुछ कहा।
तो आज हम मौजूद है Rajasthan के जगत गुरु रामानंदाचार्य Rajasthan संस्कृत विश्वविद्यालय में, जो कि Rajasthan का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय है। पर उसके बावजूद भी हम देख सकते हैं कि Rajasthan का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय होने के बावजूद जो बच्चों की संख्या यहाँ पे होनी चाहिए थी उतनी संख्या यहाँ पे बच्चों की नहीं है। जो संख्या 6000 के पार होनी चाहिए थी, पर वो हम देख सकते हैं कि सिर्फ 600 के आसपास ही अगर हम सभी बच्चों को मिलाकर के अगर हम संख्या करते हैं उनकी, तो सिर्फ 600 से 700 बच्चे ही हमें मालूम चलता है कि वो यहाँ पे आते हैं। इसका रीज़न क्या है ये मैं आपको बताना चाहूँगी कि एक तो ये जो विश्वविद्यालय है वो Jaipur से बहुत दूर है, अजमेर से बहुत दूर है, जिस वजह से बच्चे यहाँ तक पहुँच नहीं पाते। दूसरा जो सबसे बड़ा कारण है वो ये है कि इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी बढ़ चुकी है, परंतु यहाँ पर की अगर हम बात करें तो संसाधनों की कमी होने के कारण और लोगों का संस्कृत भाषा के प्रति जो लगाव है वो भी हम देखते हैं कि धीरे-धीरे कम होता जा रहा है। उस वजह से भी यहाँ पे जो है इतने बच्चे, उतनी जो स्ट्रेंथ है वो नहीं आ पा रही है। तो देखिए अभी हमारे साथ मौजूद है संस्कृत विश्वविद्यालय की vice chancellor doctor Anula Maurya ji. अ, तो मैम मैं आपसे जाना चा-, जानना चाहूँगी कि अभी हम देखते हैं कि विद्यार्थियों के प्रति जो रुचि है संस्कृत भाषा को लेकर के वो धीरे-धीरे कम होती जा रही है, तो उसका आप बता सकते हैं कि एक वजह क्या हो सकती है उसकी?
देखिए किसी भी आप कोई भी सब्जेक्ट ले लीजिए, कोई भी अगर ग्रेजुएशन भी करता है तो उसको रोज़गार से जोड़ा जाता है और संस्कृत को अगर रोज़गार से नहीं जोड़ा जाएगा तो मेरे ख्याल से संस्कृत में छात्रों की कमी रहेगी। और इसलिए आप देख रहे हैं कि आईएएस के कंपटीशन एग्ज़ाम्स जो होते हैं उसमें संस्कृत विषय जोड़ा गया है, तो अब संस्कृत के जो छात्र हैं वो आईएएस का एग्ज़ाम भी दे सकते हैं। इसी तरह मेरा ये मानना है कि अगर जैसे आप टेंथ में हिंदी अनिवार्य करते हैं, अगर हिंदी आप पढ़ेंगे तभी आपको गवर्नमेंट उसमें नौकरी मिलेगी। उसी तरह संस्कृत का भी ऐसा ही होना चाहिए कि अगर संस्कृत बच्चा पढ़ेगा दसवीं तक, बारहवीं तक, तो उसको सरकारी जो नियुक्तियां हैं उसको प्राथमिकता उसमें दी जाएगी।
तो देखिए हम देखते हैं कि जैसे अभी धीरे-धीरे समय बदल रहा है, तो हम ऐसा क्या कर सकते हैं कि जो छात्रों की जो रुचि है संस्कृत भाषा के प्रति वो धीरे-धीरे बढ़ती जाए?
देखिए, मेरा मानना है कि पाश्चात्य की तरफ बच्चे ज़्यादा हो गए। जितना भी आपका ये Social media है, आपके ये youtube वगैरह हैं, इसके ज़रिए बच्चे जो हैं ना बहुत ही आ, मतलब एक्टिव हैं, हाँ, इन्फ्लुएंस होते हैं।
इन्फ्लुएंस होते हैं या।
तो इसलिए संस्कृत के प्रति जो उनकी रुचि है, क्योंकि संस्कृत हमारी भारतीय सभ्यता को दर्शाती है और भारतीय सभ्यता का एक तरह से विलोप होता जा रहा है क्योंकि बच्चों की रुचि जो है वो पाश्चात्य की तरफ ज़्यादा होती जा रही है।
हम्म हम्म।
तो मेरा ये मानना है कि आ, मतलब ऐसे संस्कृत का प्रचार प्रसार करने के लिए होता है ना कि आपको एक लालुप्य देना पड़ता है, एक लालच देना पड़ता है कि भाई आप आप आईआईटी में जाइए, मैनेजमेंट में जाइए, इनका क्यों ज़्यादा डिमांड है? इसलिए है क्योंकि ये आजकल के परिवेश में इनकी महत्वता है। इसी तरह ये समझना अनिवार्य है कि संस्कृत का एक अपना साहित्य है, संस्कृत उतनी इम्पोर्टेंट है कि आप देखिए कि जितने भी आपके वैज्ञानिक के से ले लीजिए, जितने आपके मैनेजमेंट है जो इस तरह के हैं, सारे संस्कृत से ही निकले हैं, सारी भाषा का उद्गम भी संस्कृत से हुआ है। लेकिन बच्चे जो हैं उसके महत्ता को समझ नहीं पा रहे हैं। और मुझे लगता है कि छोटे-छोटे आप नुक्कड़ नाटक के थ्रू, छोटे-छोटे चलचित्रों के तरह आपको भारतीय संस्कृति उसको दर्शाना पड़ेगा, तभी उसकी इम्पोर्टेंस पता लगेगी।
तो देखिए, जैसा कि अभी आपने खुद ने बताया कि एक लालच देना पड़ता है हमें बच्चों को, उन्हें बताना पड़ता है। तो जितने भी हमारे दर्शक हैं, हमारे जो विद्यार्थी अभी आपको देख रहे हैं, उनको आप बताना चाहेंगे कि संस्कृत भाषा अगर वो लेते हैं, उसे पढ़ते हैं, तो फ्यूचर स्कोप उनका क्या-क्या हो सकता है?
देखिए, विदेशों में तो संस्कृत आप देखिए कि उसकी बहुत डिमांड है और अगर आप जैसे फ्रेंच की है, जर्मन की है, उसी तरह संस्कृत की बहुत डिमांड है। अभी हमारी यूनिवर्सिटी भी एक मुंबई की एक संस्था है जिसके साथ एमओयू हम कर रहे हैं, उसमें हम वीडियो रिकॉर्डिंग, ये फोटोग्राफी वगैरह इस तरह के रोजगार से रिलेटेड जो सब्जेक्ट्स हैं वो कर रहे हैं। और उनका खुद ये मानना है कि जो बच्चे संस्कृत पढ़ते हैं उनका उच्चारण जो है बहुत अच्छा होता है। आपने छोटी-छोटी वीडियो फिल्म्स देखी होंगी, जो बच्चे जैसे ये टॉम एंड जेरी और इस तरह का होती हैं, तो उसमें आप देखते हैं कि डबिंग जो होती है वो इंग्लिश में होती है या हिंदी में होती है, लेकिन उसके जो हिंदी का अनुवाद होता है, अगर संस्कृत के बच्चे उसका उच्चारण करते हैं तो वो उच्चारण उनका बहुत अच्छा होता है संस्कृत के। और वो इसलिए उन लोगों ने यहाँ पे इस तरह के प्रोग्राम जो हैं, कोर्सेज जो हैं ऑनलाइन करने का हमने विचार दिया कि ताकि उनको भी रोज़गार उससे मिला मिल सके। तो मेरा छात्रों से यही है कि कोई भी भाषा जो है वो उस किसी तरह से किसी से भी कम नहीं होती। अगर आप हिंदी के मीडियम से पढ़ रहे हो तो संस्कृत मीडियम में भी पढ़ने में आपको वही रुचि आएगी, वही आनंद आएगा। इंग्लिश ऑनर्स भी करते हैं, संस्कृत ऑनर्स भी करते हैं, हिंदी ऑनर्स भी करते हैं। तो भाषा को, क्योंकि भाषा जो है वो आपके इतिहास से जुड़ी होती है, आपकी संस्कृति से जुड़ी होती है। तो इसलिए मैं खुद एक वाइस चांसलर हूँ संस्कृत यूनिवर्सिटी की। अगर मैंने संस्कृत नहीं पढ़ी होती, मैंने बीए ऑनर्स किया, एमए किया, पीएचडी संस्कृत में की, तो मैं ही सबसे बड़ी मिसाल हूँ कि अगर मैंने संस्कृत नहीं पढ़ी होती तो मैं इस पद पे नहीं होती आज।
तो देखिए, आज महिला दिवस भी है और हमारे साथ में मैडम ने इतनी अच्छी बात कही कि संस्कृत जो है वो आपको एक पहचान दिला सकती है और मैडम खुद ही एक जीता जागता उदाहरण है हमारे सामने। तो कैमरामैन अनिल के साथ आयुषी महर्षि, TPV News.